नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo की नई वीडियो में। आज के सेशन के अंदर फिर एक बार हम रेजिस्टेंस लेते हुए दिखाई दिए, लेकिन आई थिंक मॉर्निंग के अंदर अगर हम डाउ या डेक्स को देखेंगे तो दोनों ही नीचे थे। हम भी global market के साथ थोड़ा बहुत साइडवेज में ही चल रहे थे। आज निफ्टी की एक्सपायरी भी थी, एक्सपायरी के कारण थोड़ा बहुत नीचे भी बंद हुए हैं। हालांकि अब यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है twenty four three five zero से लेके ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड का निकल के आता है। मेरे हिसाब से ये निकलना चाहिए जल्दी, अगर डाउ आज अच्छी क्लोजिंग दे दे तो। दोस्तों डाउ के चार्ट पे एक बार मैं लेके चलता हूं आपको, और डाउ का चार्ट काफी इंटरेस्टिंग यहाँ पे बन रहा है। डाउ का चार्ट अगर हम देखें तो मॉर्निंग में जब निफ्टी क्लोज हुआ तो डाउ लगभग लोअर एंड पे था, थर्टी एट छह सौ सात सौ के आसपास हम यहाँ पे ट्रेड कर रहे थे। लेकिन अब ऊपर के साइड इंपॉर्टेंट लेवल थर्टी नाइन छह सौ को चैलेंज करने जा रहा है। थर्टी नाइन छह सौ के ऊपर क्लोजिंग मिलते ही, या फिर आप ये बोल सकते हैं जो ट्रेंड लाइन को ब्रेक करती हुई रेड कैंडल का हाई थर्टी नाइन छह सौ, इसके ऊपर अगर डाउ निकल जाए तो काफी एक अच्छा सेंटीमेंट पॉजिटिव बन जाएगा market के अंदर। तो हम ये उम्मीद करेंगे कि डाउ आज थर्टी नाइन छह सौ के ऊपर के साइड बंद हो, जिससे कि कल सारे ही ग्लोबल इक्विटी market परफॉर्म करे। बॉन्ड यील्ड की बात करूं तो आज फिर से थोड़ा बहुत अपसाइड में है, और डॉलर इंडेक्स की यहाँ पे बात करें तो ये भी थोड़ा अपसाइड में है। ब्रेंट कल हम एक बार डिस्कस कर रहे थे कि एक बार ऊपर जाएगा, तो ब्रेंट आप देख सकते हो कल ब्रेंट आई थिंक जब ये ट्रेड कर रहा था नियर अबाउट 77.5, तो 78 79 के लेवल एक्सपेक्ट कर रहे थे, 78.5 है अभी। आई थिंक थोड़ा बहुत ऊपर और पुश कर सकता है। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्या होगा ब्रेंट में, मैं एक बार आपको अपडेट दे दूं। एक ट्रेंड लाइन जाएगी यहाँ से, ये जो ट्रेंड लाइन कनेक्ट करती हुई जा रही है इसको थोड़ा सा हम और इसको डाउन साइड पुश कर सकते हैं। लगभग इस तरीके से ये ट्रेंड लाइन बनेगी, और उम्मीद ये रहेगा कि थोड़े दिनों में अगर साइडवेज होता है तो दो तीन दिन साइडवेज हो सकता है, या ऊपर जाता है तो दो या तीन दिन में और ये मैक्सिमम 79.5 तक पहुंच सकता है। तो 79 का जो लेवल हम लेके चल रहे हैं शायद आज के दिन देखने मिल जाए, और उसके बाद बफर एक आ, एक या आधा डॉलर का आपको पॉइंट बचेगा। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं कौन सा कुछ पैटर्न बनेगा या ब्रेकआउट होगा, रिवर्सल होगा, तो उस पर अपडेट करेंगे। गोल्ड सिल्वर आज ऊपर है, गोल्ड आज ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया 1.5% के आसपास, और सिल्वर भी आज सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया। सो ओवरऑल यहाँ पे साइडवेज टू माइनर अपसाइड का बायस है ही लॉन्ग टर्म के हिसाब से। बाकी अभी मैं निफ्टी और उस पर लेके चलता हूँ वापस, क्योंकि डाउ पॉजिटिव हो रहा है, बाकी भी इंडिकेटर सपोर्ट कर रहे हैं, तो निफ्टी पे भले ही हम थोड़ा आज नेगेटिव क्लोज हुए, अगर आप देखेंगे पिछले चार दिन में एक डोजी कैंडल के अलावा सारी रेड बॉडी वाली कैंडल है। हाई के ऊपर निकलना इंपॉर्टेंट हो जाएगा। लास्ट सेशन है वीक का, तो ट्वेंटी फोर चार सौ के ऊपर हमें निकलना काफी जरूरी है। वॉलेटिलिटी बढ़ी हुई है market के अंदर, तो उसका थोड़ा ख्याल रखना होगा। अब यहाँ पे दोस्तों फॉरेन मार्केट के हिसाब से चल रहे हैं। तो अगर डाउ कामयाब होता है थर्टी नाइन छह सौ के ऊपर बंद होने के लिए तो हमारा market गैप अप ओपनिंग देगा। कितना गैप अप ओपनिंग देगा? सिमिलर रेंज में जो हर रोज हमें ओपनिंग देखने मिलती है ऑन the high side 200 से 300 पॉइंट गैप अप देखने मिलना चाहिए अगर डाउ थर्टी नाइन छह सौ के ऊपर बंद होता है तो। तो उस सिनेरियो में थर्टी ट्वेंटी फोर चार सौ अगर पार होगा तो ट्वेंटी फोर चार सौ के बाद हमें एक गैप के एक्सपेक्टेशन फिर दिखाई दे सकते हैं। तो ये जो गैप है इसको एक बार फिल, मेरे हिसाब से इंडियन मार्केट स्ट्रांग है तो एक बार फिल करने जाना चाहिए, लेकिन उसके लिए ट्वेंटी फोर चार सौ के ऊपर हमारा होना जरूरी है। अब ज़्यादा गैप अप होता है तो ये देखा गया है पिछले तीन दिनों में कि गैप अप के बाद थोड़ा बहुत ऊपर जाता है फिर से नीचे आता है। तो इसमें अगर सेफ प्ले आउट करना है तो ट्वेंटी फोर पाँच सौ का वेट कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से स्प्रेड के थ्रू यहाँ पे काम कर सकते हैं। बाकी रिस्क तो है यहाँ पे क्योंकि तीन दिन से गैप अप के बाद थोड़ा नीचे आ रहे थे। बायस अगर देखेंगे तो माइनर पॉजिटिव टू न्यूट्रल के साइड ही रहेगा, क्योंकि आ, ऐसा लग रहा है बाकी डाउ और बाकी सारे मार्केट को देख के कि सुधर रहे हैं। बैंक निफ्टी की अगर बात करें तो आज ये पॉजिटिव था और यहाँ पे स्पिनिंग टॉप कैंडल बनी है, इनडिसाइसिव कैंडल। अगर जैसे कि आ, हम लास्ट के कुछ वीडियो में देख रहे थे, यहाँ पे एक लाइन जा रही है, लेट मी ड्रॉ इट, तो इस तरीके से एक आपको लाइन जाते हुए दिखाई दी, तो ये सपोर्ट का काम कर रही है। अब ये सपोर्ट का काम कर रही है तो यहाँ पे इसके लेवल को तोड़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, तो इसका मतलब ऊपर के साइड की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। मेरे हिसाब से निफ्टी के बदले बैंक निफ्टी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी अपने को प्रोवाइड करेगा और बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट लेवल आज का हाई हो जाएगा। मेरे हिसाब से 50,500 निकलेगा तो एक बार के लिए ट्राई जरूर होगा गैप फिल करने का बैंक निफ्टी में, क्योंकि बैंक निफ्टी थोड़ा ज्यादा अंडर परफॉर्म कर रहा है निफ्टी को, तो 51,200 का एक लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डाउन साइड की भी अगर मैं बात करूं तो जो भी होना है आई थिंक बैंक निफ्टी पे ज्यादा अच्छे से प्ले होगा निफ्टी के बदले। तो अगर डाउन साइड भी जाना है बैंक को तो फोर्टी नाइन पाँच सौ का हमको एक बार वेट करने का आ, वेट करना चाहिए लेवल टूटने का। ये टूटने के बाद फोर्टी नाइन थाउजेंड तक एक बार व्यू बना सकते हैं अब, क्योंकि अब लगभग चार दिन हो चुके हैं ये सिमिलर रेंज के अंदर रहते हुए। मेरे हिसाब से बैंक निफ्टी आइडल रहेगा कल जो भी आ, प्ले होना होगा। अब गैप अप के टाइम अगर हम देखें, अगर हम डायरेक्टली ऊपर होते हैं 50,500 पे, फिर भी यहाँ पे स्कोप मेरे हिसाब से निफ्टी के सामने थोड़ा अच्छा बनेगा गैप फिल करने का, क्योंकि काफी नियर है गैप और निफ्टी में जो गैप है उसको थोड़ा टाइम लगेगा फिल करने को। तो दोस्तों मिड कैप निफ्टी की बात करूं तो ये आज भी स्ट्रॉन्ग था, मतलब गैप अप होने के बाद एंड लास्ट के हाफ एन आवर में निफ्टी एक्सपायरी के टाइम पे थोड़ा सा नीचे आया, बट मेरे हिसाब से यहाँ पे भी एक बार गैप फिल होना चाहिए जल्दी। और फिफ्टी सेवन आठ, फिफ्टी सेवन नौ सौ और फिफ्टी एट थाउजेंड का ये गैप है, जल्दी फिल हो जाएगा। तो मिड कैप निफ्टी में कोई दिक्कत नहीं है, इस काउंटर स्पेसिफिक अच्छे चल रहे हैं। अब दोस्तों काउंटर की बात करते हैं। काउंटर पे हम जो डिस्कस कर रहे थे जो था डीवीज लैब वो ब्रेकआउट देख के लेकिन थोड़ा एक बार हमें नीचे आता हुआ दिखाई दिया। इसको फॉल्स ब्रेकआउट नहीं बोलेंगे। बाकी अगर मैं निफ्टी फार्मा देखूं, लुपिन और बाकी सारे काउंटर अच्छे चल रहे थे निफ्टी फार्मा के अंदर, तो यहाँ पे एक बार निफ्टी फार्मा लगा लेते हैं हम। और निफ्टी फार्मा इंडेक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा ये जो आपको प्रेशर दिखाई दे रहा है, ग्रीन में हुए बंद काफी फार्मा काउंटर, लेकिन थोड़े बहुत फार्मा नीचे आ गए। आई थिंक डाउ जब नीचे था एंड तक, तो इस वजह से लोगों को रिस्क कम लेना होगा। तो मेरे हिसाब से डिवीज लैब अभी भी सही है, ऐसा दिक्कत की बात नहीं है, ब्रेकआउट इसमें मिल गया है। इंपॉर्टेंट लेवल क्या है डाउन साइड पे? डाउन साइड पे दोस्तों इंपॉर्टेंट लेवल 4750 है। 4750 के नीचे जाएगा तो ये काउंटर खराब हो जाएगा, ठीक है, इन द सेंस ये चॉपी हो जाएगा, तो उसका हम ध्यान रखेंगे। बाकी जो बायस है वो बुलिश है, काउंटर जल्दी एक बार व्यू दिखाना चाहिए। जैसे हमने लुपिन पे फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट आते हुए देखा था, ऑलमोस्ट अब ये पहुंच गया है, कल के सेशन में ये पहुंच जाएगा जो फ्लैग का डिस्टेंस है। तो आई थिंक सिमिलर प्ले कुछ ऐसा बन, बनना चाहिए। थोड़ा फार्मा काउंटर के अंदर जैसा आप इसका चार्ट देख रहे हो वॉलेटिलिटी रहती है, तो बाकी एक्सपेक्टेशन रहेगी अच्छा परफॉर्म करे। इसके अलावा जो दूसरा काउंटर एक निकाला, लेकिन अभी ये काउंटर का भी रिजल्ट है, जैसा कल मैं आपको बता रहा था आ, कि रिजल्ट के टाइम थोड़ा सा हमको ध्यान देना होगा। तो एक काउंटर के ऊपर जरा व्यू बनाते ये है मामा अर्थ का काउंटर है, या फिर हम इसको बोल सकते हैं होनासा कंज्यूमर। अब यहाँ पे अगर देखें तो एक आईपीओ बेस ब्रेकआउट के चांसेस है। अब इसमें कॉशन की बात क्या है, रिजल्ट। अब जैसे आरवीएनएल का भी कल हम डिस्कशन कर रहे थे, आरवीएनएल के रिजल्ट उतने खास नहीं आए थे, इस वजह से आरवीएनएल ने क्या किया, एक फ्लैग पैटर्न बना तो रहा था, लेकिन फ्लैग पैटर्न के बाद उसके लोअर सपोर्ट पे जाके बंद हो गया। कोई एक अच्छा हमें एक्सपेक्टेशन थी कि अच्छे रिजल्ट आएंगे तो ब्रेकआउट मिलना चाहिए, लेकिन अब रिजल्ट का यही होता है, रिजल्ट अगर उम्मीद के सामने थोड़े अच्छे नहीं आते तो नीचे मार्केट उसे थोड़ा ले आता है। अब इसी केस में अगर मैं मामाअर्थ की बात करूं यहाँ पे, तो इस पे आईपीओ बेसिंग बना है, आईपीओ बेसिंग के साथ साथ राइजिंग चैनल बना है। आज के मार्केट के अंदर अच्छा परफॉर्म किया रिजल्ट से पहले, तो आई थिंक स्पेकुलेशन है इसके अंदर कि रिजल्ट आ सकते हैं अच्छे। आ, यहाँ से अगर मैं ऐसा चैनल बनाऊं तो ये आईपीओ बेस पे काफी आ, एक इंपॉर्टेंट लेवल है, और मेरे हिसाब से 515 के ऊपर या 512 स्पेसिफिकली अगर 512 ये लेवल निकालता है तो इसमें एक अच्छा मूव बनना चाहिए आने वाले सेशन में। इंट्राडे के हिसाब से तो मेरे हिसाब से ये जो चैनल है यहाँ तक तो पहुंचना चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि five thirty five five forty ऐसा लग रहा है कि एक बार ब्रेकआउट मिले तो ये काउंटर पहुंच जाएगा। उसके बाद आईपीओ बेसिंग पैटर्न है, काफ़ी समय से ये लगभग एक नौ महीने हो गए लिस्ट होके, तो इसका बेस अच्छा बना हुआ है, ब्रेकआउट बनना चाहिए। अभी कैच क्या रहता है, कैच है कि अर्निंग है, हालांकि काउंटर के अंदर और भी काउंटर थे, लेकिन क्योंकि थोड़ा निफ्टी ने एंड में जाके उतना अच्छा क्लोजिंग नहीं दिया था, इस वजह से एक ही काउंटर के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। बाकी डाओ भी अभी बढ़ रहा है, उनके सेशन के अंदर सुबह ही बढ़ जाता तो हमारे market के अंदर भी अच्छा खासा काम हो सकता था। तो एक तो ये है, दूसरी जगह एक मैं और बता दूं कि आप इंश्योरेंस साइड आप ध्यान दीजिए, वहाँ पे भी अच्छे खासे सेटअप बन रहे हैं। तो इस काउंटर के ऊपर 512 पे एक बार ध्यान रखना होगा। अब इसमें रिजल्ट I think अगर market के बाद आते हैं तो फिर कुछ नहीं कर सकते, थोड़ा गैप अप गैप डाउन हो सकता है उसके बाद जैसे भी रिजल्ट आए। लेकिन अगर market are के अंदर आएंगे तो मेरे हिसाब से अगर मार्जिन मेंटेन रहेंगे इस कंपनी के और सेल्स भी फिलहाल जिस ट्रेजेक्टरी में अगर 10-15 करोड़ प्लस माइनस भी रहेगा तो भी I think market इसको एक अच्छा व्यू लेगा, तो इस पर फोकस रहेगा। और market का जो ओवरऑल बायस है वो माइनर पॉजिटिव ही रख के चलेंगे। दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करें, नए हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in our next video.